हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सब लोगों का एग्जाम सेतु चैनल में। हम अपनी सीरीज़ में आर्टिकल नंबर थर्टीन पे पहुंच गए हैं। आर्टिकल नंबर बारह हमने पहले देख लिया था, बारह से पैंतीस फंडामेंटल राइट्स के अंदर आएंगे। आर्टिकल बारह में हमने स्टेट की डेफिनेशन देखी थी। आर्टिकल तेरह में हम लॉज की डेफिनेशन देखेंगे कि लॉज क्या होता है। आर्टिकल तेरह देखो क्या कहता है, नेगेटिव डेफिनेशन ऑफ लॉ बताता है। Negative definition of law, negative definition of law का मतलब क्या है? मतलब कि कानून की, विधि की नकारात्मक परिभाषा देता है। विधि की नकारात्मक परिभाषा देता है। क्या मतलब हुआ इस बात का? मतलब ये यूं नहीं बताता, आर्टिकल तेरह ऐसा नहीं कह रहा what is law, विधि क्या है, कानून क्या है। आर्टिकल तेरह ये बात नहीं बताता। आर्टिकल तेरह बताता है लॉ क्या नहीं है, लॉ क्या नहीं है, मतलब कि किसको कानून नहीं कहेंगे। बची हुई चीज, कुछ चीजें ऐसी होंगी जिसको कानून नहीं कहेंगे, बची हुई चीज कानून है। तो ये नेगेटिव डेफिनेशन देता है लॉ की, मतलब कि ये ऐसा बताता है कि कानून क्या नहीं है, किसको कानून नहीं बना सकते। ये बात आर्टिकल नंबर तेरह के अंदर लिखी हुई है। साथ साथ में आर्टिकल नंबर तेरह जुडिशियल रिव्यू की बातें करता है। जुडिशियल रिव्यू हमने कहाँ से लिया है? हमने यूएसए से लिया है जुडिशियल रिव्यू। इसको हिंदी में कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। न्यायिक पुनरावलोकन मतलब क्या है? आपका कानून सही बना है या नहीं बना है, आपका कानून संविधान के अनुसार बना है या नहीं बना है, इसको चेक करेगा सुप्रीम कोर्ट या भारत का न्यायपालिका। इसी को ही कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। कोई भी लॉ बनने पर सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, उस लॉ को देखता है कि क्या वो लॉ जो है वो संविधान के अनुसार है या नहीं है। अगर नहीं है वो तो उसको रद्द कर दिया जाएगा। तो ये भी बात आर्टिकल नंबर तेरह में ही लिखी है। हम देखते हैं आर्टिकल नंबर तेरह क्या कहता है। आर्टिकल नंबर तेरह ये कहता है कि भारत की टेरिटरी में, यानी भारत के क्षेत्र में, संविधान शुरू होने से पहले, before the commencement of constitution, यानी ये क्या कह रहा है आर्टिकल तेरह क्या सब क्लॉज वन ये कह रहा है उन्नीस सौ पचास से पहले, संविधान शुरू होने से पहले भारत के अंदर जितने भी कानून बने हुए थे, क्योंकि ब्रिटिश इरा के अंदर भी बहुत सारे कानून थे, भारत के अंदर जितने भी कानून थे, और आपको पता होगा इंडिया के अंदर जो इंडियन पीनल कोड है या क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, ये ब्रिटिश टाइम से बनी हुई है और बहुत लंबे समय से इसके अंदर कोई भी बहुत सारे संविधान के अंदर संशोधन की ज़रूरत है इंडियन पीनल कोड और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के अंदर, लेकिन बदलाव नहीं किए गए, है ना। तो अब क्या हो रहा है, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल तेरह सब क्लोज वन ये कहता है कि अगर कोई भी ऐसा कानून है।
जो 1950 से पहले बना हुआ था, यानी कि संविधान शुरू होने से पहले बना हुआ था, और वो ऐसा कानून है जो पार्ट थ्री को वायोलेट करता है, पार्ट थ्री का उल्लंघन करता है। पार्ट थ्री में क्या है? फंडामेंटल राइट, यानी कि ऐसा कोई कानून आज़ादी से पहले, मतलब कि संविधान शुरू होने से पहले ऐसा कोई कानून है अगर जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तो उस कानून को रद्द माना जाएगा, उस कानून को वॉइड माना जाएगा, उस कानून को इनवैलिड माना जाएगा। इसने किसकी बात की है? तेरह सब क्लोज वन में उन कानूनों की जो संविधान शुरू होने से पहले के थे। ऐसा कहा जा रहा है ऐसा कोई कानून अगर ब्रिटिश टाइम में बना हुआ था, लेकिन संविधान शुरू होने के बाद अगर वो कानून पार्ट थ्री को यानी कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तो उस कानून को रद्द कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको नेगेटिव डेफिनेशन मिल गई लॉ की, मतलब कि कौन सी बातें लॉ के अंदर नहीं आएंगी, कोई भी वो बात जो पार्ट थ्री का उल्लंघन करती है, पार्ट थ्री का वायलेशन करती है। आर्टिकल तेरह सब क्लोज वन क्या है ये हमने देख लिया, ठीक है। आर्टिकल तेरह सब क्लोज टू क्या कहता है कि state shall not make any law which takes away और abridges the right conferred by this part, ठीक है। क्या कह रहा है ये? देखिए आर्टिकल नंबर तेरह सब क्लोज टू ये कह रहा है कि राज्य कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकता। जो स्टेट है हमारा, स्टेट क्या है, ये जो मैंने आपको आर्टिकल नंबर बारह के अंदर बताया था कि स्टेट के अंदर कौन-कौन आएंगे, राज्य के अंदर कौन-कौन आएंगे। स्टेट कैसे कानून को नहीं बना सकता, ऐसे कानून को नहीं बना सकता जो पार्ट थ्री का उल्लंघन करते हैं, यानी फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करते हैं। तेरह सब क्लोज वन के अंदर उन बातों का जिक्र है जो ऑलरेडी लॉ बने हुए हैं उन्नीस सौ पचास से पहले, उनमें से कौन-कौन से कानूनों को रद्द कर दिया जाएगा जो पार्ट थ्री का उल्लंघन करते हैं। ये तेरह सब क्लोज तीन के अंदर लिखा हुआ है। तेरह सब क्लोज दो में लिखा हुआ है कि राज्य कोई भी ऐसे नए कानून को नहीं बना सकता जो पार्ट थ्री को वायलेट करता है, यानी कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। अगर कोई ऐसा लॉ बना दिया गया तो उसको वॉइड यानी कि रद्द कर दिया जाएगा। तेरह सब क्लोज दो क्या कहता है ये भी देख लिया। अब तेरह सब क्लोज तीन के अंदर ये लिखा हुआ है कि लॉ क्या-क्या होगा, किस किस चीज को विधि के अंदर इंक्लूड करेंगे। कोई अध्यादेश अगर जारी हुआ है, कोई ऑर्डर है, कोई बाय लॉ है, कोई रूल है, कोई रेगुलेशन है, यहाँ पे देख लो, कोई अध्यादेश है, कोई आदेश है, कोई उपनियम है, कोई नियम है, कोई विनियमन है, कोई अधिसूचना है, कोई कस्टम है। कस्टम मतलब रूल रेगुलेशन, जैसे कि अपने यहाँ कस्टम बने हुए हैं ना कि हिंदुओं की शादी ऐसे होगी कि हिंदू विवाह के अंदर हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग एक विवाह के चारों तरफ फेरे लेने हैं, तो ये कस्टम है, वो भी एक कानून है, ठीक है। तो rule, regulation, notification, custom, usage, कोई भी ट्रेडिशन भारत के अंदर रीति रिवाज चलता आ रहा है, वो सब लॉ की परिभाषा के अंदर आएंगे।
और, और लॉ किसको कहेंगे? कोई भी लॉ जिसको विधायिका ने बनाया हो। विधायिका का मतलब यहाँ क्या है? जिसको संसद ने बनाया हो या जिसको राज्य की विधानसभा ने बनाया हो, ठीक है, या किसी भी ऐसी अथॉरिटी ने बनाया हो, किसी भी ऐसी अथॉरिटी ने बनाया हो जो कानून बनाने के लिए लीगल है, जो कानून बना सकता है, जैसे कि प्रेसिडेंट अध्यादेश जारी कर सकता है, तो इसने अगर कोई अध्यादेश जारी किया है तो उसको भी लॉ की परिभाषा में ही लेंगे। तो लॉ क्या-क्या होंगे ये बात आर्टिकल नंबर तेरह सब क्लोज तीन कह रहा है कि कोई ऑर्डिनेंस है, अध्यादेश है, कोई आदेश है किसी के द्वारा दिया गया। अब यहाँ किसी ऐसा नहीं कि मैंने कोई आदेश दे दिया और वो कानून बन गया। किसका आदेश? संसद का आदेश। किसका आदेश? प्रेसिडेंट का आदेश। मतलब ऐसे किसी व्यक्ति का आदेश जो कंपीटेंट है, मतलब जिसको शक्ति मिली हुई है कानून बनाने की, जो सक्षम है, जो सक्षम प्राधिकारी है, ठीक है, तो उसके द्वारा जारी किया गया कानून, ऑर्डर, ये सब चीजें जो है लॉ की परिभाषा में आएंगी, ठीक है। आर्टिकल तेरह सब क्लोज फोर इसको हटा दिया गया, इसको इंदिरा गांधी ने ऐड किया था अमेंडमेंट करके, लेकिन इसको हटा दिया गया, बाद में इसको रिपील कर दिया केशवानंद भारती केस 1973 से। कौन से केस से? केशवानंद भारती केस 1973 से इसको हटा दिया गया। आर्टिकल नंबर तेरह सब क्लोज चार में इंदिरा गांधी ने क्या लिख दिया कि मैं अगर संविधान के अंदर कोई भी संशोधन करती हूँ, मैं अगर संविधान के अंदर कोई भी संशोधन करती हूँ आर्टिकल तीन सौ अड़सठ का यूज करके, तो उसको आर्टिकल तेरह का हिस्सा नहीं माना जाएगा। कहने का मतलब क्या है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, आप ऐसा समझें, इंदिरा गांधी ने ऐसा कर दिया था कि मैं संविधान के किसी भी भाग को बदल सकती हूँ, मैं संविधान के किसी भी भाग को बदल सकती हूँ, जिसका मेरा मन आएगा, संसद का मन आएगा, वो संविधान को बदल सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कल को तुम तो सुप्रीम कोर्ट ही उड़ा दोगी कि सुप्रीम कोर्ट न्यायपालिका ही खत्म, ऐसे थोड़ा ना तुम कुछ भी बदल सकती हो। तो केशवानंद भारती केस हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर का, वहां सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि आपने जो ये कानून बनाया है ना, इसको हम रद्द करते हैं, आप सब कुछ बदल सकती हो लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं बदल सकती, आप आधारभूत ढांचे को नहीं बदल सकती। अब ये लड़ाई बहुत बड़ी है। मेरा, हम इस सीरीज के अंदर सिर्फ हम बेयर एक्ट्स को पढ़ रहे हैं कि संविधान के अंदर कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं, हम उनको पढ़ रहे हैं, ठीक है। हालांकि ये लड़ाई बहुत लंबी चली कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, आधारभूत ढांचा क्या होता है। आपसे अगर कोई पूछा जाए कि संविधान के अंदर संशोधन अमेंडमेंट हो सकती है क्या, तो आप कहेंगे हाँ जी हो सकती है, कोई भी पार्ट बदल सकते हैं, लेकिन संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर नहीं बदल सकते। उन्नीस सौ तिहत्तर से इस शब्द को संविधान में इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। तो हमारी आज की क्लास में हमने आर्टिकल नंबर तेरह को कंप्लीट किया। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया है। Thank you so much, take care, bye bye.